Hello everyone, welcome to Saroj Mishra YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। kendriya vidyalaya परमानेंट शिक्षक भर्ती कब तक, आखिरकार कब तक वेट करना होगा कैंडिडेट्स को, चलिए इस वीडियो में जानते हैं। और लगभग कितने पोस्ट पर रिक्रूटमेंट होने जा रही है, अगर रिक्रूटमेंट NOTIFICATION जारी होती है तो कब तक जारी होने के चांसेस हैं और कितने पोस्ट्स पर पीजीटी, टीजीटी, पीआरटी के लिए कितने कितने पोस्ट बनने वाले हैं। तो चलिए आगे बढ़ें और पूरी डिटेल्स कवर कर लेते हैं। आगे बढ़ेंगे, सारी डिटेल्स को हम समझेंगे। सबसे पहले आपको बता दूं कि लास्ट कब केवीएस में परमानेंट टीचर की रिक्रूटमेंट हुई थी और क्या उनकी डिटेल्स थी। तो ये एक NOTIFICATION थी जिसके मुताबिक केवीएस वेबसाइट पर ऑनलाइन पंजीकरण स्टार्ट हुए थे 24 अगस्त 2018 को। 24 अगस्त को लास्ट ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हुई थी परमानेंट टीचर रिक्रूटमेंट के लिए और उसकी लास्ट डेट हुई थी 13 सितंबर 2018। तो सितंबर तक में मीन्स अगस्त में शुरू होके 15-20 दिन का वक्त दिया गया था रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन के लिए और 15-20 दिनों के बाद दिसंबर में, सितंबर में अगर डेट आए थे तो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में एग्जामिनेशन कंडक्ट करा लिए गए थे। और इसमें ये भी डिटेल्स है कि कितने कितने प्राचार्य, कितने उपप्राचार्य। तो यहाँ पर जो उस वक्त 2018 में हुई थी रिक्रूटमेंट, उसमें पीजीटी में टोटल 592 पोस्ट भरे गए थे। टीजीटी में 1900, जिसमें सब्जेक्ट वाइज भी डिटेल दी हुई थी, 1900 पोस्ट के लिए रिक्रूटमेंट NOTIFICATION जारी हुई थी। लाइब्रेरियन के लिए हुई थी, 50 पोस्ट थे उस वक्त। पीआरटी के लिए 5300 पोस्ट थे, 5300 पोस्ट थे सिर्फ पीआरटी के लिए। और फिर पीआरटी म्यूजिक के लिए 201। तो इतने NOTIFICATION जारी की गई थी आपकी 2018 में लास्ट परमानेंट के लिए। अब आगे बढ़ते हैं, तो ये ऑफिशियल वेबसाइट है जहाँ पर NOTIFICATION जारी होने वाली है। अब हम बात कर लेते हैं कि 2018 में अगर लास्ट दिसंबर में एग्जामिनेशन हुए थे तो अभी क्या सीन बनता है। केवीएस kendriya vidyalaya हर ऑल्टरनेट ईयर मीन्स एक साल छोड़कर अगले साल फिर परमानेंट टीचर की रिक्रूटमेंट NOTIFICATION जारी करती आई है। तो 2018 के बाद एक्चुअली 2019 में रिक्रूटमेंट नहीं होनी थी, 2020 में होनी थी, पर 2020-21 जिस तरीके से गए जा रहे हैं तो आप सभी को पता है। तो अभी 2021 में अब सीटेट के एग्जामिनेशन के भी डेट आ चुके हैं जो कि जनवरी तक में हो जाएंगे। तो जनवरी सेकेंड वीक तक में एग्जामिनेशन सीटेट के हो जाएंगे। तो मोस्टली जनवरी सीटेट जो है सेंट्रल लेवल पे एग्जामिनेशन कंडक्ट कराई जाती है और अपने kendriya vidyalaya की भी एग्जामिनेशन सेंट्रल लेवल पर रिक्रूटमेंट होती है। तो सीटेट के कैंडिडेट्स आ जाएं, इतना वक्त दिया जाना चाहिए। और इसके बाद मार्च तक में एक रिक्रूटमेंट NOTIFICATION आना एक्सपेक्टेड है। और अगर मार्च से भी किसी वजह से डिले हो जाती है तो जून जुलाई तक बहुत ही ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस हैं रखे जा सकते हैं कि रिक्रूटमेंट की एक NOTIFICATION मार्च से लेकर जून जुलाई तक ज़रूर आएंगे ही आएंगे। अब जहाँ तक नंबर ऑफ पोस्ट की बात है तो बार बार इस तरीके की आ रही है कि डेटा जो हो रही है बार बार सामने आ रहे हैं, अलग अलग मीडियम से आ रहे हैं, कहीं फेसबुक पे आ रहे हैं, कहीं न्यूज़पेपर में आ रहे हैं। तो इससे समझ में आ रहा है फिलहाल कि क्योंकि काफ़ी 2-3 साल का गैप हो गया तो काफ़ी पोस्ट खाली हो गए, सेवानिवृत्त हो जाते हैं या कई वजह से और भी काफ़ी वैकेंट पोस्ट हो गए। तो पीजीटी के लिए काफ़ी बड़े नंबर में हो गए, हंड्रेड के अराउंड खाली है पोस्ट वेकेंट है। टीजीटी के लिए थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड के अराउंड पोस्ट वेकेंट है और पीआरटी के लिए फोर थाउजेंड के। तो अगर इन सब पे और लाइब्रेरियन वगैरह को मिला जाए तो आठ हज़ार से नौ हज़ार, एट थाउजेंड से नाइन थाउजेंड या इवन मोर पोस्ट पर रिक्रूटमेंट होने के चांसेस है, जिनमें पीआरटी के लिए लगभग फोर थाउजेंड होने ही चाहिए, टीजीटी के लिए थ्री थाउजेंड के अराउंड होने चाहिए एंड पीआरटी पीजीटी के लिए भी फिफ्टीन हंड्रेड के अराउंड होने चाहिए।